हेलो गाइस, मेरा नाम विकास है और आप study zone education का daily current affairs lecture series देख रहे हैं। इस वीडियो में बात करेंगे 30 अप्रैल 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में। तो ध्यान से देखिएगा इस पूरे वीडियो को। अगर आपको इस वीडियो में बताए हुए किसी भी क्वेश्चन में कोई कन्फ्यूज़न होता है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर भी आपको कमेंट करके बताना होगा। कल की वीडियो में मैं उस क्वेश्चन का सही आंसर बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं 30 अप्रैल 2020 का current affairs पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा पहला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस यानी कि इंटरनेशनल डांस डे कब मनाया जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि 29 अप्रैल को। हर साल 29 अप्रैल को इंटरनेशनल डांस डे मनाया जाता है। ये दिवस आधुनिक बैले डांस के प्रमुख जीन जॉर्ज नावेरे के सम्मान में मनाया जाता है। तो बेसिकली जैसा कि नाम से हमें पता चल रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मतलब जो डांस है उसके महत्व को प्रदर्शित करने के लिए दिवस मनाया जाता है। जब एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा तो सीधे सीधे क्वेश्चन बन के यहीं से आएगा कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया कब जाता है, तो 29 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि अप्रैल 2020 में प्रसिद्ध अभिनेता इरफान खान का निधन हो गया। उन्हें पद्मश्री पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? सो इरफान खान को पद, पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था 2011 में, यानी कि ऑप्शन ई वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। अभी रिसेंटली इरफान खान जी का निधन हो गया है तिरपन वर्ष की आयु में। मैंने ये स्टोरी में भी डाली थी यूट्यूब पे, तो आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने देखा भी था उसको। ठीक है, तो याद रखिएगा इस चीज़ को, तिरपन वर्ष की आयु में इरफान खान का निधन हो गया है। 2011 में इनको पद्मश्री दिया गया था। इनका जो निधन है वो न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर की वजह से हुआ है। बेसिकली ये हमारी जो हार्मोन्स वाली जो ग्रंथियां हैं, ठीक है, जो हार्मोन्स स्रावित करती हैं, उन ग्रंथियों के ऊपर खास करके ये ट्यूमर होता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में जगह जगह गांठें बन जाती हैं शरीर के अंदर और वो ट्यूमर का रूप ले लेती है। तो आसानी से इस बीमारी का पता नहीं चलता है, जब बहुत ज़्यादा होने लगता है तब जो है इस चीज़ का पता चलता है। इसके अलावा उनके आंतों पर भी जो है संक्रमण हो गया था, जिसकी वजह से उनका निधन हो गया। काफ़ी टाइम से इलाज करवा रहे थे और विदेश भी गए थे इलाज कराने बीच में, और अब जो है इनका निधन हो गया है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है हमारा कि भारत सरकार ने कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए एशियाई विकास बैंक से कितने बिलियन डॉलर का ऋण लिया है? इसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि डेढ़ बिलियन डॉलर का। भारत सरकार ने कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए एशियाई विकास बैंक से डेढ़ बिलियन डॉलर का ऋण लिया है और ये जो धनराशि है ये कोरोना वायरस महामारी से लड़ने में खर्च की जाएगी। एशियाई विकास बैंक की स्थापना 1966 में हुई थी और इसका मुख्यालय मनीला फिलीपींस में स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्थ के निम्नलिखित में से किस राज्य ने कोरोना वायरस महामारी के दौरान पत्रकारिता करने वाले पत्रकारों के लिए 50 लाख रुपए का जीवन बीमा कवर प्रदान करने की घोषणा की है?
इसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि असम। अभी रिसेंटली असम सरकार ने ये घोषणा की है कि जो भी पत्रकार इस कोविड नाइन्टीन के दरमियान पत्रकारिता कर रहे हैं, अगर उनको कोरोना वायरस होता है और कोरोना वायरस की वजह से उनका निधन होता है तो 50 लाख रुपए जो है उनको बीमा के तौर पे प्रदान किए जाएंगे। याद रखिएगा इस चीज़ को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। असम की राजधानी दिसपुर है, मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं और राज्यपाल हैं यहाँ के जगदीश मुखी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की निम्नलिखित में से किस कुरियर कंपनी ने अपने ग्राहकों के लिए एक सेवा आरंभ किया है जिसके द्वारा ग्राहक विदेशों में रहने वाले अपने परिजनों को दवा भेज सकेंगे? इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि ब्लू डॉट एक्सप्रेस ने। अभी रिसेंटली ब्लू डॉट एक्सप्रेस जो कि एक कुरियर कंपनी है उसने अपने ग्राहकों के लिए एक कुरियर सेवा का आरंभ किया है जिसके तहत <clears throat> जो ब्लू डॉट के जो कस्टमर होंगे, ठीक है, वो कुरियर के माध्यम से दवा जो है भेज पाएंगे अपने परिजनों को जो कि विदेश में रहते हैं, ठीक है, यानी कि भारत से विदेश जो है दवा भेजी जा सकती है ब्लू डॉट एक्सप्रेस के द्वारा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य में अप्रैल 2020 में वाई एस आर जगन्ना विद्या दिवेना योजना लॉन्च की, किया गया है? वाई एस आर जगन्ना विद्या दिवेना योजना किस राज्य में लॉन्च की गई है? इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि आंध्र प्रदेश में। जिन भी योजनाओं के आगे वाई एस आर लगा होगा आप समझ जाइएगा कि यह आंध्र प्रदेश की योजना है। तो एक तरीके की स्कॉलरशिप योजना है ये, जिसके तहत आंध्र प्रदेश में I T I, B tech, B pharma, M B A, M C A और बी एड करने वाले छात्रों को ये जो है इस योजना के द्वारा उनको स्कॉलरशिप दी जाती है। खास करके एस सी, एस टी या फिर ओ बी सी के जो कमज़ोर वर्ग के जो छात्र हैं उनको ये आ, इस योजना का लाभ मिलता है। तो ये ध्यान रखिएगा, अभी रिसेंटली जो है इस योजना को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। हालांकि इसको मंजूरी पिछले साल 2019 में ही दे दी गई थी, लेकिन अब जो है इसको यहाँ पर लागू कर दिया गया है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है कि वर्ष 2021 में पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? 2021 में विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप होने वाली थी पुरुषों की, कहाँ होने वाली थी? भारत में। लेकिन अब ये भारत में नहीं होगी बल्कि साइबेरिया में होगी, ठीक है। तो हमसे ये पूछा गया है कि 2021 में कौन मेज़बानी करेगा, तो साइबेरिया करेगा। तो इस यहाँ से ध्यान रखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि भारत पहले इसकी मेज़बानी करने वाला था, लेकिन अब जो अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ है उसने भारत से मेज़बानी करने का जो मेज़बानी करने के करने के जो राइट थे वो छीन लिए हैं। 2017 में जो हमारा जो भारतीय मुक्केबाजी महासंघ है उसके और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी महासंघ के बीच में समझौता हुआ था 2017 में कि 2021 का जो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप होगा पुरुषों का वो भारत में होगा, लेकिन अब जो है यहाँ पर ये भारत में नहीं होगा। कारण कारण ये है कि जो हमारा जो भारतीय मुक्केबाजी महासंघ है उसने मेज़बानी करने के लिए एक फ़ीस जमा करनी पड़ती है अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के पास, ठीक है। तो वो फीस जो है भारतीय मुक्केबाजी महासंघ जमा नहीं कर पाई थी, ठीक है, यानी कि एक तरीके से लेट काफ़ी हो गया था, तो वो इस वजह से जो है भारत से ये ऑफ़र जो है छीन लिया गया है। और इसके अलावा जो है भारत पर अड़तीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया है, यानी कि करीब जो है पाँच सौ डॉलर का जुर्माना भारत पे लगाया गया है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की अगर हम बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1946 में हुई थी। इसका मुख्यालय लोसान लॉसने स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आठवें की कि अप्रैल 2020 में माइकल रॉबिन्स का निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित थे? माइकल रॉबिन्स प्रसिद्ध फुटबॉलर थे, यानी कि ऑप्शन डी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। आप लोग फुटबॉल क्लब लिवरपूल के बारे में जानते होंगे, तो उसके साथ ही खेलते थे, आयरलैंड के खिलाड़ी थे, ठीक है। तो स्ट्राइकर के तौर पर जो है ये फुटबॉल खेलते थे और इकसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। लिवरपूल की ने 1984 में जो है एक हैट्रिक बनाई थी, जिसमें इसने लीग लीग कप और यूरोपीय यूरोपीय कप तीनों जीते थे, ठीक है, यानी कि तीन कप जो जीत के जो है इसने हैट्रिक बनाई थी 1984 में, तो उस टीम का ये हिस्सा रहे थे, ठीक है, माइकल रॉबिन्सन। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की कि निम्नलिखित में से कौन सा बैंक मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में उनतीस प्रतिशत की हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा। इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि Axis bank. Axis bank Max life insurance में उनतीस प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा। आ, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अभी रिसेंटली एक्सिस बैंक ने ये घोषणा की है कि उसने जो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस है उसमें उनतीस प्रतिशत की हिस्सेदारी का अधिग्रहण करने का फैसला किया है, जो कि करीब 1600 करोड़ रुपए का होगा, ठीक है। यानी कि एक कह सकते हो सीधे सीधे कि मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में उनतीस प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीदेगा एक्सिस बैंक 1600 करोड़ रुपए में। अभी वर्तमान में एक्सिस बैंक के पास मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में दो फीसदी की हिस्सेदारी है, लगभग दो फीसदी की, वन पॉइंट कुछ करके है, ठीक है। तो आपको राउंड फिगर में याद रखना है। और जब आपसे ये पूछा जाएगा कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है, तो ध्यान रखिएगा उनतीस प्रतिशत की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है एक्सिस बैंक ने, ठीक है। मतलब ये अभी घोषणा की गई है, अधिग्रहण हुआ भी नहीं है अभी। इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दसवें की कि अप्रैल 2020 में वैज्ञानिकों ने घोषणा की है कि उत्तरी ध्रुव में बना सबसे बड़ा ओजोन छेद अब पूरी तरह से बंद हो गया है। यह ओजोन परत कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ था? इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि एक मिलियन वर्ग किलोमीटर में। अभी रिसेंटली वैज्ञानिकों ने ये कहा है कि जो ओजोन छिद्र था वो अब पूरी तरीके से बंद हो गया है, ठीक है। काफ़ी ये मतलब सबसे बड़ा ओजोन छिद्र था, एक मिलियन क्षेत्रफल में जो है ये फैला हुआ था, या तो याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए एक मिलियन वर्ग किलोमीटर में ये जो है फैला हुआ था, तो याद रख सकते हैं। क्वेश्चन अच्छा है, एग्जाम में आने लायक है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है कि ये अप्रैल 2020 में ट्रॉय स्नीट का कोरोना वायरस से निधन हो गया, वे प्रसिद्ध थे। ट्रॉय स्नीट प्रसिद्ध क्या थे? गायक, यानी कि ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बावन वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। इनको ग्रैमी अवार्ड के लिए नामांकित किया गया था 1999 में यूथ फॉर क्राइस्ट के एल्बम हायर के लिए। ठीक है, तो याद रखिएगा अभी रिसेंटली ट्रॉय स्नीट का निधन हो गया है बावन वर्ष की आयु में। क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि अप्रैल 2020 में फिनटेक कंपनी आईबीएस फिनटेक का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आईबीएस फिनटेक का अध्यक्ष बनाया गया है अभी रिसेंटली शैलेश हरिभक्ति को, यानी कि ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। फिनटेक कंपनियाँ वो कंपनियाँ होती हैं जो वित्तीय कंपनियों में टेक्नोलॉजी का उपयोग करती है, वित्तीय सेवाओं में मतलब टेक्नोलॉजी का उपयोग करती है। ठीक है, जैसे मोबाइल, इंटरनेट बैंकिंग और इन सब चीज़ों के ऊपर जो है काम करती है। तो ये बहुत सी कंपनियों के साथ टाई अप रहती हैं, उनको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में मदद करती हैं और भी कई चीज़ के तरीके के काम करती हैं ये। ठीक है, तो ये फिनटेक का मतलब वो है फाइनेंस टेक्नोलॉजी, सीधे से मतलब हुआ फिनटेक कंपनी मतलब फाइनेंस टेक्नोलॉजी, जो फाइनेंस से जुड़े हुए कामों में टेक्नोलॉजी का उपयोग करती है वो फिनटेक कंपनियाँ होती हैं। ठीक है, तो I B S fintech company ऐसी एक कंपनी है जो कि मतलब जो फाइनेंस वित्तीय सेवाओं से रिलेटेड चीज़ों में टेक्नोलॉजी का उपयोग करके और कंपनियों की भी मदद करती हैं। तो इसी के अध्यक्ष बनाए गए हैं, इसी के चेयरमैन बनाए गए हैं शैलेश हरिभक्ति। इसका मुख्यालय यानी कि आई बी एस फिनटेक का मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है और इसके एम डी और सी ई ओ हैं सी एम ग्रोवर। इसके बाद हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा ये कल का क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना था और आप में से लगभग सभी लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही दिया था। मैंने आपसे पूछा था कि विश्व बैंक के अनुसार कोरोना वायरस महामारी के कारण भारत को विदेशों से भेजे जाने वाले धन में साल 2020 में कितने प्रतिशत की कमी आएगी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला था, यानी कि 23 प्रतिशत की। और आप में से लगभग सभी लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही दिया था। अब बात करते हैं आपके लिए आज के प्रश्न की, और जो प्रश्न मैं आपको दूंगा उसका आंसर आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको डिटेल में इसके बारे में जानकारी होगी तो ज़रूर लिखिएगा। आपके लिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र नाइटेंगल 19 नामक रोबोट लॉन्च किया गया है। नाइटेंगल 19 नामक रोबोट कहाँ पर लॉन्च किया गया है, ये आपको कमेंट करके बताना है। So thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। अगर आपको इसमें कोई पॉइंट समझ में ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.